तो desuri forest के पहले चाय पीने के लिए रुक गए हैं हम। यहाँ चाय वाय पियेंगे, फिर आगे के सफ़र पे निकलेंगे। कूलर वाली चाय जोरदार लगती है ना? क्या कूलर वाली चाय जोरदार लगती है। तो desuri forest में एंटर हो गए हैं। फ्रेंड्स, आपने उदयपुर का जो एपिसोड फर्स्ट है वो अगर नहीं देखा हो तो ऊपर आपके पास लिंक आ रहा होगा, वहाँ से जाके आप फर्स्ट वाला एपिसोड का जो ब्लॉग है वो देख सकते हैं।
एसी बंद कर दें।
हाँ,
खोल देते हैं।
कांच खोल दो। क्या घना जंगल है ना। पिछली बार आए थे तो शायद उससे भी ज़्यादा घना लग रहा है ये तो। महीने, हाँ, बारिश की वजह से और ज़्यादा यूँ काफ़ी हरियाली हो गई है।
बारिश से और पौधे लगे हैं। ये देखो नीचे जमीन दिख नहीं रही है। बेवकूफ है साले।
यात्री लोग इसमें भी आ जाते हैं ना जंगल से होते हुए, ये इनके रास्ता शॉर्ट पड़ता होगा।
ये इस साइड ही रहते हैं ये
अच्छा, इनमें मतलब
ज्यादा एमपी के हैं।
हाँ,
मध्य प्रदेश
हाँ, राजस्थान के नहीं है, हर जगह से ही आते हैं लगभग, पूरी इंडिया से ही। इधर साइड में अपन देख सके तो इधर है ना छोटा सा नदी वगैरह निकल गया है ना, पानी है बट ज्यादा पानी नहीं है इधर साइड में।
इधर
इधर साइड में राइट साइड में पुल्ला की तरफ
तो मतलब पत्थर है, पत्थरों पे पानी बीच में थोड़ा बहुत है, ऐसे है ना।
और तेज हाँ
बंदर आ गए हैं।
ये तो पड़े एक दो तो कोई धोखा नहीं है तो ये अंदर आ जाएंगे गाड़ी।
<laughs> कि बंदर कह नहीं।
ओ बंदर के बाहर फोटो ले रहा है।
हाँ
दूसरा बंदर है, बड़ा बंदर है,
ओह,
आगे नहीं आएंगे, ये एक्सपर्ट है।
हाँ, ये साइड में अपन देख सके अगर तो ये हल्की बच्चे नहा रहे हैं ना, और पानी स्टार्ट है यार, पानी नदी मतलब नदी जैसा तो हो गया ये।
एक्सपर्ट है।
वो माउंट में तो आम थे नीचे दिखलो देखे।
हाँ,
आप गए थे ना माउंट, अभी थोड़े दिन पहले ही तो गए थे
अरे अपने बाद ही गए थे जस्ट एक दिन बाद।
वहाँ, तो नदी झरने सब चालू हो गए उधर तो।
आप आए मैं पहुंचा वहाँ।
चलना।
यहाँ भी मौसम
उधर ही चलने के।
आज हो वहाँ से होगा आज, ये पास में ही है।
उधर भी जा सकते हैं चाहे तो, कुछ पॉइंट्स रह गए उधर भी <laughs> कवर करना, पूरे पॉइंट्स।
कवर पॉइंट रह गए क्या?
हाँ वो सारे पॉइंट्स कवर नहीं कर पाए थे वो। हम जब गए थे ना तो उस टाइम क्या ये रथ यात्रा निकली थी, उसकी वजह से ना वो पूरा शहर बंद था, तो फिर क्या हम घूम नहीं पाए थे।
तो मेरे को लग रहा है 2-3 दिन तक गाड़ी आने की जरूरत ही नहीं है।
<laughs>
जय हो जय हो करते हाँ,
हाँ तो जय हो, जय बाबा री कहो नहीं, इनको करो जय बाबा री।
इनको इनका मूड नहीं
जय बाबा रे, जय बाबा रे,
है। थोड़ा फास्ट करके जय बाबा, थोड़ा फास्ट करके चला देना क्या,
जय बाबा रे।
हाँ
मजा आएगा।
हैं?
फास्ट करके चलाना।
हाँ जय बाबा रे। <laughs> बोलने में मजा आता है कि नहीं?
कर दो कर दो, दबाते ही बंद हो जाएगा।
काफी खूबसूरत नज़ारा है ना।
तो थोड़ी है
ये देखिए फ्रेंड्स, पहाड़ों के ऊपर कितनी अच्छी हरियाली है, कितने ऊंचे पहाड़ हैं,
बंद था ना, लाइट तो नहीं चल रही, लाइट नहीं चल रही ना।
देख के काफ़ी मन को सुकून मिल रहा है एकदम। आप लोग देख रहे हो, आप ज़्यादा जूम तो नहीं कर पा रहा हूँ। देखिए पहाड़, सारे पहाड़ हरियाली से ढके हुए हैं। ये है फ्रेंड्स desuri forest. आप लोग यहाँ आए और इस एनवायरनमेंट का एंजॉय करें, इस ग्रीन फॉरेस्ट का को एंजॉय करें फ्रेंड्स।
नहीं
और पुल्लक भाई हाय बोल दीजिए एक बार।
हेलो, देखिए क्या मस्त नज़ारे हैं।
और हमारे पीछे है पुल्लक भाई के पीछे है विनोद भाई। एकदम से प्लान बना हमारा, बाइक से जाने वाले थे बट <laughs> कार से जाना पड़ा बारिश की वजह से। और अब अपन बाइक से आते हैं ना तो डेफिनेटली है ना अपन वहाँ तक तो पहुँच नहीं पाते, रास्ते में बीमार हो जाते हैं।
बीमार तो हो जाते लेकिन पहुंच जाते जरूर, है ना।
पहुँच तो जाते हैं यूँ रुलते रुलते फिर पहुँचते हैं, फिर थकावट होती है, घूम नहीं पाते फिर। पुल्लक भाई <laughs> फोटो सेशन कर रहे हैं, जबरदस्त फोटो खिंचा रहे हैं। विनोद भाई को ड्यूटी पे लगा दिया है, फोटो खींचे। और ये पहाड़ों के नज़ारे, औसम व्यू देखिए।
टोपी है, और टोपी है, गाड़ी में ही पड़ी रहती है।
तो उदयपुर में हम इन कर गए हैं, बहुत ज़ोरों की भूख लगी है। पहले जाएंगे, खाना खाएंगे अच्छे से, फिर चलेंगे होटल वगैरह ढूंढेंगे और उसके बाद जो उदयपुर के पॉइंट्स वगैरह हैं वो घूमेंगे। तो वीडियो के साथ अंत तक ऐसे ही बने रहिए और नेक्स्ट ब्लॉग में आपको उदयपुर के सारे पॉइंट्स घुमाते हैं। तो उदयपुर में हमको एक बहुत अच्छा रेस्टोरेंट मिल गया। हमने चपाती और पनीर भुर्जी, दाल ये ऑर्डर किया है।
कितना तो क्या अपन रुकते रुकते ही हैं वैसे।
चड्डा पहन लिया, बैठने लगे चड्डे पे।
ये पहली बार ही ना ऐसा रेस्टोरेंट मिला है ना कि सब्जी ना इतना भरपूर देते हैं, एक मतलब एक उसके अंदर, बाकी नहीं तो क्या है छोटा, हाँ, और ये कटोरा भी देता है ना, तो ये छोटा सा कटोरा के अंदर वो डाल के
ऐसे बाल्टी आधी रहती है। प्याज का उछल उछल के आ रहा आनंद।
खाने के बाद मस्त छाछ मसाले वाली। तो फ्रेंड्स आप जब भी उदयपुर बाईपास से आए तो आपको यहाँ पे आरके सर्कल मिलेगा। आरके सर्कल से आप सीधे सीधे आए और यहाँ पे है गोकुल दाल बाटी रेस्टोरेंट। यहाँ पे आके आप ज़रूर खाना खाएं। आपको यहाँ खाना घर जैसा मिलेगा, क्वांटिटी वगैरह भी बहुत अच्छे और स्वादिष्ट खाना कम दाम में।